आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ देर बाद आठ बजे राष्ट्र को संबोधित करेंगे। इंदौर में कोरोना संक्रमितों की संख्या दो हजार के पार, भोपाल में भी संक्रमण ने छुआ आठ सौ का आंकड़ा। विभिन्न प्रदेशों से पैदल चलकर आ रहे श्रमिकों के लिए प्रदेश में मिलेगी ठहरने, भोजन, प्राथमिक उपचार और दवाओं की व्यवस्था। और अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस पर याद किया गया कोरोना योद्धा सिस्टर्स का योगदान। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज रात आठ बजे राष्ट्र को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय ने ट्विटर पर यह जानकारी दी। माना जा रहा है कि श्री मोदी कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के कारण लॉकडाउन को लेकर भविष्य की योजना के बारे में कोई सूचना देंगे। उन्होंने कल राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मैराथन बैठक में लॉकडाउन के बारे में विस्तृत विचार विमर्श किया था। देश में वैश्विक महामारी कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैल रहा है और पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 3,604 नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की संख्या सत्तर हजार सात सौ छप्पन हो गई और मरने वालों का आंकड़ा दो हजार दो सौ तिरानवे पर पहुंच गया है। वहीं अब तक बाईस हजार चार सौ पचपन लोग इसके संक्रमण से पूरी तरह ठीक हुए हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की आधिकारिक संख्या 3,800 के करीब पहुंच गई है। इंदौर जिले में 2016 रोगी संक्रमित पाए गए हैं और बानवे लोगों की अब तक मौत हो चुकी है, जबकि अब तक स्वस्थ होकर घर जा चुके रोगियों की संख्या 926 है। राजधानी भोपाल में भी मरीजों की संख्या 800 के करीब पहुंच गई है। हालांकि चिरायु मेडिकल कॉलेज अस्पताल से आज उनतालीस कोरोना संक्रमित मरीज स्वस्थ होकर वापस अपने घरों को लौटे। उज्जैन में आज कोरोना संक्रमण के तेईस पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। इस प्रकार अब यहां कुल दो सौ चौसठ पॉजिटिव मरीज मिले हैं। वहीं छप्पन में से छह क्षेत्रों को कंटेनमेंट क्षेत्र से मुक्त कर दिया गया है। उज्जैन के लिए एक अच्छी खबर यह भी रही है कि 16 लोगों को कोरोना संक्रमण से मुक्त होने पर उन्हें भी डिस्चार्ज कर घर भेज दिया गया। जबलपुर में 140 लोग कोविड नाइन्टीन का शिकार हैं। खंडवा जिले में 20 नए संक्रमित मिलने के बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर उन्यासी हो गई है, जिसमें सात मरीज की अब तक मौत हो चुकी है। सीधी जिले के करमची थाना क्षेत्र के ग्राम कोलूडीह में एक व्यक्ति के कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद सीधी में कोरोना ने दस्तक दे दी है। वो 8 मई को मुंबई से सीधी वापस लौटा था।
मुरैना जिले में आज तीन और कोरोना मरीज मिलने से इनकी संख्या नौ से बढ़कर बारह हो गई। वहीं जिला अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में पूर्व से भर्ती नौ मरीजों में से तीन के स्वस्थ होने पर उनकी आज अस्पताल से छुट्टी की जाएगी। सीहोर जिले में आज दो और कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर चार हो गई है। रतलाम शहर में आज एक और कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर चौबीस हो गई है। शहडोल जिले के कोरोना संक्रमित तीनों मरीज आज पूरी तरह से स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिए गए। बुरहानपुर जिला अस्पताल से आज तेरह मरीज कोरोना वायरस से पूरी तरह से स्वस्थ होकर अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिए गए। खरगोन जिले में आज तीन और नए मरीज मिलने से संक्रमित मरीजों की संख्या नवासी से बढ़कर बानवे हो गई है। देवास जिले में भी कोरोना से संक्रमित लोगों का आंकड़ा पचपन तक पहुंच गया है। मध्यप्रदेश ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत स्व सहायता समूहों की महिलाओं के लिए मास्क बनाना न केवल रोजगार का जरिया है बल्कि समाज सेवा का एक सशक्त माध्यम भी है। पेश है एक रिपोर्ट। शिवपुरी जिले में स्व सहायता समूहों की इन महिलाओं ने अभी तक लगभग पैंसठ हजार मास्क बना लिए हैं।
हमारी महिलाएँ समूह में ये मास्क बना रही हैं और हमारे द्वारा साबुन बनाया जा रहा है और कोरोना से लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग ये पहल कर रहे हैं। हमारे यहाँ मास्क जो हरे कलर का वो दस रुपए का है और जो खाकी कलर का वो आठ रुपए का और साबुन का है बीस रुपए का। और ये हम सोशल डिस्टेंस का पालन करवा रहे हैं और बीस सेकंड हाथ धोने के लिए बता रहे हैं गाँव में जाकर।
तो किस तरह का रुझान है, लोग खरीद रहे हैं मास्क?
हाँ, साबुन भी खरीद रहे हैं और मास्क भी खरीद रहे हैं और सैनिटाइजर का उपयोग करवा रहे हैं हम।
आजीविका मिशन के जिला परियोजना प्रबंधक अरविंद भार्गव ने बताया है कि पूरे जिले में सत्तर समूह की दो सौ पैंसठ से ज्यादा महिलाएं ये मास्क बना रही हैं।
पूरे शिवपुरी जिले में करीब सत्तर समूह की दो सौ बहत्तर महिलाएं जो है अभी सिलाई का काम कर रही हैं और ये मास्क बनाती हैं तो इन्हें तीन रुपए मास्क बनाने के मिल रहे हैं। करीब अभी हम लोग छिहत्तर हजार मास्क बना के ग्रामीण विकास विभाग को, नगर पालिका को, शिक्षा विभाग को और आरईएस को, ऐसे विभागों को हम लोग दे चुके हैं। महिलाएं घर पे बैठ के काम कर रही हैं तो उनको काम भी मिल रहा है और एक समाज का काम भी हो रहा है।
कहते हैं ना, जहां चाह वहां राह। ये महिलाएं भी लॉकडाउन में मास्क बनाकर न केवल आत्मनिर्भर बन रही हैं, साथ ही लोगों की सेहत की देखभाल का जरिया भी। आकाशवाणी समाचार के लिए शिवपुरी से रंजीत गुप्ता के साथ समाचार कक्ष से मैं दीपा सिंह।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। राज्य सरकार द्वारा विभिन्न प्रदेशों से पैदल चलकर मध्यप्रदेश के सीमावर्ती जिलों में आ रहे उन सभी श्रमिकों के लिए अस्थायी ठहरने, भोजन, पेयजल, प्राथमिक उपचार और दवाओं की व्यवस्था की गई है। जानकारी के अनुसार मध्यप्रदेश में ऐसे मजदूरों को बसों के माध्यम से उनके जिलों तक पहुंचाने तथा अन्य राज्यों के मजदूरों को मध्यप्रदेश की सीमा तक छुड़वाने के लिए तीन सौ पचहत्तर अतिरिक्त बसों की व्यवस्था की गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दूसरे राज्यों में फंसे श्रमिकों से चिंता न करने की अपील करते हुए आज कहा कि उनकी सकुशल और सुरक्षित वापसी के लिए काम किए जा रहे हैं। उधर नरसिंहपुर जिले के गाडरवारा करेली मार्ग पर आज सुबह चौवालीस श्रमिकों को लेकर जा रही बस के टायर फटने के बाद अनियंत्रित होकर पलट जाने से उसमें सवार चौबीस यात्री घायल हो गए हैं, जिनमें चार की हालत गंभीर है, जिन्हें पास के अस्पताल में ले जाया गया। बस बुरहानपुर से सीधी जा रही थी। कृषि विकास और किसान कल्याण मंत्री कमल पटेल ने आज नरसिंहपुर बस दुर्घटना के घायलों के समुचित उपचार के लिए जिला कलेक्टर को निर्देश दिए। आज अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज डे है। देश कोरोना जैसी महामारी से जूझ रहा है और ऐसे में नर्सों का किरदार बेहद खास है। पेश है न्यूज रूम से एक खास रिपोर्ट। कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए लागू लॉकडाउन के कारण लोग अपनी सुरक्षा के लिए घरों में हैं, लेकिन स्वास्थ्य अमला पूरे जोश और जुनून के साथ कोरोना से लड़ने में डटा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की सबसे मजबूत कड़ी नर्स हैं, जो अपने परिवार से दूर रहकर दिन रात इस बीमारी से संक्रमित लोगों की सेवा कर रही हैं। प्रदेश में नर्सों द्वारा की जा रही सेवा अनमोल है। नरसिंहपुर में करीब 20 नर्सें कोरोना वार्ड में योद्धा की भांति तैनात हैं। यहाँ की डॉक्टर अनीता बता रही हैं कि नर्सेज ही उनकी आंख की तरह काम करती हैं।
कि इनके बिना इतनी बड़ी कोरोना जो वैश्विक महामारी हमारे चल रही है हमारे पूरे संसार में, इसके लिए ये नर्सेज ही अपना सब कुछ भूलकर, अपना सेल्फलेस भूल के पूरी तरह डेडिकेटेड है। ये कमिटमेंट के साथ ये लगातार दिन रात काम कर रही हैं और बिना चूंकि हम लोग डॉक्टर हैं लेकिन हमारे जो हाथ पैर, जो हमारी आंखें हैं वो नर्सेज हैं।
कुछ यही स्थिति होशंगाबाद में है। जिला अस्पताल में काम करने वाली नर्स अनामिका बता रही हैं कि इस समय उनकी जिम्मेदारी और भी बढ़ गई है।
लेकिन इस वक्त हम लोगों की कुछ ज्यादा जिम्मेदारी बढ़ गई है, तो हम उसमें और ज्यादा जिम्मेदारी है तो हम सतत रूप से निभा रहे हैं। और अब जब हम पहले घर से निकलते थे तो खुशी खुशी निकलते थे और अब जब निकलते तो एक जिम्मेदारी का एहसास रहता है। और दूसरी बात ये भी रहती है हमारे मन में कि हम जब घर से आ रहे हैं, कोरोना के जो पेशेंट हैं उनके बीच में जा रहे हैं, कुछ संदिग्ध हैं कुछ पॉजिटिव हैं, तो हम जब अपने घर से निकलते हैं तो एक नजर भर के तो हम अपने घर को भी देखते हैं, अपने बच्चों को भी देखते हैं।
उधर जबलपुर में आज नर्सेज डे के अवसर पर रानी दुर्गावती महिला चिकित्सालय में नर्सों ने नर्सिंग दिवस मनाया। नर्स हर्षा सोलंकी ने बताया है कि इस मौके पर नर्सों ने मिस फ्लोरेंस नाइटिंगेल को याद करते हुए मोमबत्तियां जलाई।
नर्सिंग का क्राइटेरिया जहां से शुरू हुआ है, नाम नर्स जहां से मिला है, मिस फ्लोरेंस नाइटिंगेल मैम, आज उनका बर्थडे है। उन्होंने वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम जो घायल लोगों को सेवाएं दी, उस समय जो उपचार किया, उसको फॉलो करते हुए नर्सिंग प्रोफेशन निकला। आज उनका बर्थडे हम लोग नर्सेज डे के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। बट चूंकि आज हमारे देश में महामारी छाई हुई है तो हम उत्सव टाइप का तो नहीं मना पा रहे, लेकिन जिन्होंने अपने जान को सामने रखकर इस महामारी में अपनी कर्तव्य निष्ठा से ड्यूटी दी है, आज आप सबके माध्यम से उनका एक सम्मान करने की हमने छोटी सी कोशिश की है।
अपनी जान और परिवार की चिंता को छोड़कर हर दिन अपने हर मरीज की सेहत के लिए दुआ करने वाली नर्सों के लिए हम यही प्रार्थना करेंगे कि देश इस महामारी से जल्द मुक्त हो और वे फिर अपने परिवार के साथ रह सकें। वहीं राजगढ़, बैतूल, शिवपुरी सहित प्रदेश के कई जिलों में नर्सेज डे मनाया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को आज नई दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान से छुट्टी दे दी गई। भारतीय प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी बीएम वर्मा को मुख्यमंत्री कार्यालय में ओएसडी नियुक्त किया गया है। सिवनी जिले में आज एक कार के अनियंत्रित होकर पलट जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई, जबकि अन्य तीन लोग घायल हुए हैं। श्योपुर जिले में अब तक अन्य राज्यों से छह हजार तिरानवे मजदूर आ चुके हैं, जिन्हें उनके गृह जिलों तक पहुंचाया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ देर बाद आठ बजे राष्ट्र को संबोधित करेंगे। इंदौर में कोरोना संक्रमितों की संख्या दो हजार के पार, भोपाल में भी संक्रमण ने छुआ आठ सौ का आंकड़ा। विभिन्न प्रदेशों से पैदल चलकर आ रहे श्रमिकों के लिए प्रदेश में मिलेगी ठहरने, भोजन, प्राथमिक उपचार और दवाओं की व्यवस्था। और अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस पर याद किया गया कोरोना योद्धा सिस्टर्स का योगदान। इस बुलेटिन में बस इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।